तो my dear student, ये है BA 3rd semester hindi का पूरा का पूरा model paper, question paper. ये आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाली है। आज की इस वीडियो से बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी। सबसे पहले तो आपको पता चलेगा कि ba 3rd semester का पेपर कैसा आएगा हिंदी का। दूसरी बात आपको पता चलेगी कि कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जो परीक्षा में बार-बार रिपीट हो रहे हैं 2021 से 22, 23, 24 में, और ऐसे कौन से क्वेश्चन जो इस बार भी आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। तो इन सभी के बारे में जानकारी मिलेगी और हेल्पफुल वीडियो है तो कंप्लीट जरूर देखेंगे। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। जो भी हमारे ba 2nd semester को पास करके ba 3rd semester में आते हैं उन्हीं के लिए वीडियो महत्वपूर्ण है। जब भी आपकी परीक्षा होगी आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो साबित होगी। प्रूफ के तौर पर देख लीजिए, ba semester third यानी कि तृतीय सेमेस्टर प्रीवियस ईयर का model paper है, सब्जेक्ट हिंदी लिटरेचर यानी कि हिंदी साहित्य है और प्रश्न पत्र question paper का नाम हिंदी गद्य है। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे वो हिंदी गद्य से जुड़े होंगे। यहाँ पर लिखा रहेगा कितना टाइम मिलेगा question पेपर का को हल करने का और कितना का पूर्णांक रहेगा, यह जानकारी लिखी रहेगी, इसको पढ़ लेना है, फिर आपको क्वेश्चन की ओर बढ़ना है। तो खंड आ में आपको अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अति लघु उत्तर प्रश्न का उत्तर देने से पहले यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश दी गई हैं, इनको पढ़ लेना है कि कितने क्वेश्चन का उत्तर देना है और उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएँगे, ये जानकारी आपको यहाँ पर पढ़ लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद क्वेश्चन की ओर बढ़ना है। तो पहला प्रश्न है कि हिंदी कहानी का विकासात्मक परिचय दीजिए, यानी कि हिंदी जो कहानी है इसकी शुरुआत जो है कैसे कैसे हुई और दिन प्रतिदिन इसका विकास कैसे होता गया, ठीक है। कहानी बचपन से आप लोग सुनते आ रहे हैं, ठीक है। अ, कहानी के विकास के बारे में आप बचपन से सुनते आ रहे हैं, आपके दादा और आपके दादी, आपके आजी बाबा जो सुनाते थे, ठीक है। तो पहले सुनाते थे, लेकिन धीरे धीरे करके वो आ, लोग जो प्रमुख कवि हैं, लेखक, वो कहानियाँ लिखने लगे और कहानियाँ लिखते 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 वो पॉपुलर होती चली गई और आज हर कोई परिचित है कहानी पे, ठीक है। और कहानी का विकास बहुत ही फास्ट हुआ है और बहुत ही तगड़ा हुआ है, ठीक है। तो इसके बारे में आपको डिटेल में लिखना पड़ेगा और ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, हमेशा फंसता है, नोट कर लीजिए, ठीक है। इस वीडियो में सिर्फ हम आपको वो सारे क्वेश्चन बताएँगे जो पिछले वर्षों में लगातार पूछे जा रहे हैं, इस बार आने की संभावना है। उत्तर नहीं बताएँगे और उत्तर हमारी आने वाली वीडियो में आपको मिलेगा, क्वेश्चन भी मिलेंगे, उसमें उत्तर भी मिलेंगे, नोट्स पीडीएफ मिलेगी, नोट्स के साथ पीडीएफ, ठीक है, नोट बना के पीडीएफ के द्वारा आपको मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन अभी आपको जानना ये है कि कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है और model paper किस प्रकार का होता है, क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जाते हैं, ये जानकारी मिलेगी, ठीक है। बाकी इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी हम आपको जानकारी दे देंगे, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि एकांकी तथा नाटक में अंतर बताइए। एकांकी किसे कहते हैं, नाटक किसे कहते हैं, दोनों की परिभाषा, फिर दोनों में अंतर आपको तैयार कर लेना, हंड्रेड परसेंट फंसेगा। कॉमन क्वेश्चन है, हमेशा 2021 में भी आया, 22 में भी आया, 23 में भी आया और 24 में भी आएगा, ठीक है, नोट कर लीजिए। और आने वाले दिनों 25-26 में भी पूछा जाएगा।
अगला क्वेश्चन है कि यात्रा वृत्तांत एवं व्यंग्य विधा पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो यात्रा वृत्तांत और व्यंग्य एक विधा है, जैसे कि कहानी, नाटक, ठीक है, एकांकी, ये सब क्या है, विधाएं हैं, उपन्यास। इसी तरह यात्रा वृत्तांत और व्यंग्य भी विधा है। तो ज़्यादातर क्वेश्चन यात्रा वृत्तांत से जुड़ा आता है, व्यंग्य से जुड़ा बहुत कम आता है। तो यात्रा वृत्तांत एक विधा है, इसके बारे में आपको लिख लेना है कि यात्रा वृत्तांत के परिभाषा और इसका परिचय और यात्रा वृत्तांत की किन्हीं दो रचनाओं के नाम या फिर एक रचनाओं के नाम, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, जो कि इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि उपेंद्र नाथ अश्क, जो कि एक प्रमुख लेखक हैं, कवि हैं, इनकी एकांकी जिसका नाम है लक्ष्मी का स्वागत, ठीक है, इसका उद्देश्य बताइए। तो उपेंद्र नाथ अश्क जी की एकांकी है जिसका नाम है लक्ष्मी का स्वागत, ये आपके बीए 3rd semester के सिलेबस में है, इसलिए ये क्वेश्चन बना है, ठीक है। तो इसका उत्तर आपको तैयार करना है, ये कहीं बाहर का नहीं, आपके सिलेबस का ही है, ठीक है, लेसन का ही है। तो इसका उद्देश्य क्या था, ठीक है, इसमें किस चीज़ के बारे में बताया गया है उसका, ठीक है, उस चीज़ का उद्देश्य क्या है वही आपको यहाँ पर लिखना है। चार पांच लाइन लिख दीजिएगा, बस पूरे नंबर हो जाए, मिल जाएंगे आपको। अगला प्रश्न है कि महादेवी वर्मा के रेखा चित्र गिल्लू का सारांश लिखिए। महादेवी वर्मा जी एक बहुत ही प्रमुख और बहुत ही पॉपुलर कवयित्री हैं हिंदी गद्य की, ठीक है, और इनसे जुड़ा क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। देखिए भाई, जो सिलेबस में है, जो टॉपिक्स में है, उन कवियों और उन लेसन से संबंधित तो क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। आपके लेसन में महादेवी वर्मा जी का आ, एक रचना है रेखा चित्र विधा की, गिल्लू जिसका नाम है। तो सिंपल सी बात है भैया, आपके सिलेबस में है, आपने पढ़ा है, टॉपिक्स में है, बुक में, तो प्रश्न तो बनेगा बनेगा, उम्मीद तो पूरी बनता है, बनेगा ही बनेगा। अब चाहे जिस प्रकार घुमा फिरा कर पूछा जाए, क्वेश्चन तो आएगा। तो आपको इनके बारे में तैयार कर लेना है, महादेवी वर्मा जी का जीवन परिचय तैयार कर लेना और साथ साथ में इनकी जो पॉपुलर रचना है जिसका नाम है गिल्लू, जो कि रेखा चित्र विधा है, इसके बारे में भी जानकारी आपको पढ़ना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त कि हिंदी के ऐतिहासिक नाटककार कौन है। तो हिंदी के ऐतिहासिक नाटककार का मतलब ये होगा कि ऐतिहासिक जिन्होंने पुरानी चीज़ों पर आ, पुरानी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए या फिर पुरानी चीज़ों पर नाटक लिखा है, ऐतिहासिक नाटककार के बारे में लिखना है, ठीक है, पुराने। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। अगला कि हीरामन ने कौन सी तीन कस्में खाई थी। हालांकि क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता, तो आप तैयार भी कर सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। लेकिन अगला जो प्रश्न आप लोगों के समस्त है, बहुत ही पॉपुलर है कि ध्रुव स्वामिनी की विधा क्या है, यानी कि कौन सी विधा की रचना है ध्रुव स्वामिनी, ठीक है। ये प्रमुख प्रश्न है ध्रुव स्वामिनी से जुड़े, करीब करीब आपकी परीक्षा में एक तो गारंटी के साथ आएगा आएगा और हो सकता है दो प्रश्न फंसेंगे। तो ध्रुव स्वामिनी जो है वो नाटक विधा की रचना है और इसके रचनाकार जयशंकर प्रसाद जी हैं, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। और ये बहुत ही प्रमुख रचना है और इससे जुड़े दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि अशोक के फूल निबंध का उद्देश्य बताइए, ठीक है। अशोक के फूल एक रचना है जो कि निबंध विधा की है और ये अशोक का फूल जो निबंध है इसका उद्देश्य क्या था, किस चीज़ के लिए ये रचना रख मतलब कि रची गई है, इसमें किस चीज़ के बारे में बताया गया, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है। जैसे कि आपका बीए करने का उद्देश्य यही है कि आप ग्रेजुएट हो जाएंगे और कहीं आपको नौकरी मिल जाएगी, ठीक है, ग्रेजुएट लेवल की, तो इसलिए आप बीए कर रहे हो। उसी तरह इस रचना का उद्देश्य क्या है।
ठीक है, हमेशा नहीं आता लेकिन कभी-कभी आता है, तो नोट कर लीजिएगा। अगला कि हरशंकर परसाई के व्यंग्य संग्रह कौन-कौन से हैं, ये भी क्वेश्चन बहुत कम आता है तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अति लघुत्तरीय में आपको इसी तरह पाँच या कुछ यूनिवर्सिटी में पाँच आते हैं, कुछ यूनिवर्सिटी में दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं अति लघुत्तरीय में। तो इसी प्रकार कुछ आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे, जो जो मैंने आपको बताया इनको ज़रूर नोट कर लेना है, ठीक है। अब आ जाएंगे हम खंडबा की ओर। खंडबा में आपको देखने को मिलेंगे लघुत्तरीय क्वेश्चन, ठीक है। और यहाँ पर भी इसमें दिशा निर्देश दी जाएगी कि कितने क्वेश्चन करना है और उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई, आपको पढ़ लेना है, ठीक है। तो लघु उत्तरीय में आपको संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए दिया जाता है कि कुछ आपको पैराग्राफ और गद्यांश दे दिए जाते हैं, कुछ पैराग्राफ जिनकी आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है। मतलब ये जो पैराग्राफ है, ये जो लाइन्स हैं, ये किस लेसन से ली गई हैं और इस लेसन के राइटर यानी कि लेखक कौन है, उनके बारे में लिखना है संदर्भ में, ठीक है। उसके बाद आपको, अ, इसकी व्याख्या करनी है कि इसका अर्थ क्या होता है, मतलब हिंदी में इसके बारे में, मतलब, मतलब मेन मतलब क्या है इस चीज़ का, हिंदी में लिखना पड़ेगा, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेनेशन करके। तो ये आपको संदर्भ सहित व्याख्या करना होगा, जो कि ये एक ही आता नहीं हमेशा और हर कोर्स में, हाँ, मतलब कि हर बार और हर एक यूनिवर्सिटी में चेंज होता रहता है, लेकिन जो क्वेश्चन होते हैं वो सभी यूनिवर्सिटी में लगभग सिमिलर ही होते हैं और बार-बार पूछे जाते हैं। तो व्याख्या वाले पोर्शन की गारंटी नहीं ली जा सकती कि कब कौन आ जाए, लेकिन क्वेश्चन की तो गारंटी हम लेते हैं। इसी तरह नेक्स्ट भी आपको यहाँ पर गद्यांश दिया जाएगा, इसमें भी आपको संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है। तो इसको भी आपको सेम टू सेम संदर्भ सहित व्याख्या करना होता है कि कौन से लेसन से लिया गया, इसका राइटर कौन है। इसी तरह चार आपको, आ, गद्यांश दिए जाते हैं, ठीक है, और जिनमें से किन्हीं दो गद्यांश मतलब कि दो गद्यांशों के बारे में आपको लिखना होता है, बस ऑप्शन तीन हो, मतलब कि ऑप्शन होते हैं तीन, लेकिन लिखा होता है कि दो का करिए जिनके बारे में आपको अधिक जानकारी हो। अगला क्वेश्चन है कि गिल्टर कहानी का उद्देश्य क्या है, तो ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, मेरे अकॉर्डिंग बहुत कम आता है, ठीक है। अब आ जाएंगे हम दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन की ओर, जिनको आप लोग विस्तृत उत्तरीय भी बोलते हैं। इसमें देख लेते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो इसमें भी सेम टू सेम दिशा निर्देश दी गई, कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में उसका आंसर लिखना है और उसके लिए कितने नंबर मिलेंगे। जब भी आप पेपर देने जाएंगे तो आपको भी ऐसा ही पेपर मिलेगा, तो उसमें भी लिखा होगा कि दो प्रश्न करने हैं कि एक करना है, जितने भी प्रश्न बोलेगा उतना ही करना रहेगा और उतने ही शब्दों में लिखना रहेगा, उतने ही नंबर मिलेंगे, ठीक है। आपको इस बात को ज़रूर ध्यान रखिए, हर यूनिवर्सिटी में थोड़ा बहुत नंबरिंग का और कितने शब्दों में लिखना है ये भिन्न हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। सिलेबस एक ही है तो क्वेश्चन एक ही सिलेबस से तो आएंगे, अलग से तो आएगा नहीं। तो पहला प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय का कि एकांकी तत्वों के आधार पर दीपदान एकांकी की समीक्षा कीजिए। तो यहाँ पर एक बात ध्यान रखना, दीपदान एक प्रमुख रचना है जो कि एकांकी विधा की है, एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये फिर प्रश्न पिछले वर्षों में कई बार रिपीटेड है, तो नोट कर लीजिए, ये भी आपकी परीक्षा में आने की पूरी उम्मीद है।
अगला क्वेश्चन की पंच परमेश्वर कहानी। पंच परमेश्वर की कहानी आप शायद आठवीं नौवीं क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार रिपीट हो चुका, तो इसके बारे में भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध या फिर निबंधों की भाषा शैलियों पर प्रकाश डालिए। सबसे पहले तो आपको हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जीवन परिचय तैयार कर लेना है, फिर इनकी जो निबंध संग्रह है या फिर इनके जो निबंध है उसमें किस भाषा का प्रयोग किया गया है, उन भाषा के बारे में आपको लिखना पड़ेगा, किस तरह की भाषा का यूज किया गया है, तो इस प्रकार आपको इसका उत्तर देना पड़ेगा, ठीक है, इस प्रश्न का, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा मॉडल पेपर question paper यहीं पर समाप्त होता है। कुछ ऐसे ही मॉडल पेपर question paper आपको देखने को मिलेगा जब भी आप परीक्षा देने जाएंगे, ठीक है। और ध्यान रखना है कि आपको सभी प्रश्नों को उत्तर देकर आना है, किसी भी प्रकार की कोई माइनस मार्किंग नहीं, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और मैं आपको भरोसा दिला रहा हूँ, अगर आप पचहत्तर में से, ठीक है, अच्छे काफ़ी नंबर लेना चाह रहे हैं, मैं आपको बता दे रहा हूँ पचहत्तर में से आप आसानी से तीस से पैंतीस नंबर ला सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको इस मॉडल पेपर question paper में जितने भी प्रश्न दिए गए हैं इनका उत्तर आपको अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है। खास करके जो मैंने आपको बताए हैं इंपॉर्टेंट है, ये आएंगे ही आएंगे, उनको तो आपको ज़रूर तैयार कर लेना है, ठीक है। और इन सभी प्रश्नों का उत्तर सिंपल सा इंटरनेट है ही, गूगल बाबा जिंदाबाद है, तो गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, आपको इन सभी प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा। और पढ़ने के बाद उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आप बाद में भी पढ़ते रहें, ठीक है। बाकी हमारी जल्द ही क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो आएगी, फिर महासंग्राम वीडियो आएगी, फिर महासंग्राम रिवीजन वीडियो आएगी। इसी तरह पूरी एग्जाम की प्रिपरेशन हम आपको इस चैनल के माध्यम से कराएंगे। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सभी प्रकार की वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। बाकी मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।